chapter के स्टार्ट में दिखा आए जाता है कि तिन लोग जंगल में चल रहे होता और उनमें से एक लड़की पैर में मूचा गई होती है इसलिए एक लड़का उसे उठा के चल रहा होता है और ये हमारा main character का नाम है Yann Wain यान बोलता है सौरी मैंने तुम लोगों को यहां लाया पर जैसे ही यहां से निकलेंगे मैं तुम लोगों को ट्रीट दूँ फिर पुचता है वो कैमरा किसके पास दूसरा लगा बोलता है अरे नहीं लगता है हमने उसे कहीं किरा दी उसके बाद यान उन से नीचे मिलने को केमरा डोनने चला जाता है, जंगल में बहुत फोग होता है, इसलिए यान वहां से गूम हो जाता है, फिर दोरी दोर जाने के बाद उसे कहीं से रोसनी आते हुई दिख, उसके पास चाल के देखता है, तो वहां एक पूरा भिलेज होता है, फिर नेक्स्ट सीन में डीमन से लड़ सकते हैं, यहां रहे, और बाकी कहीं जाके चुप जब, तभी यान वहां आ जाता है, और देखता है कि लोग यहां वहां भाग रहे होता है, और वह एक जगह चुप जाता है, और वहां चुप के डीमन किंग को देखता है, और बोलता है कि यह असली का डीमन है, क एक स्क्राइब में दिखायों आचुके होगा फिर मास्टर में इंक और पेपर लाने को बोल तेंए और पिर उसमुनिंग मैजिक करके एक बड़े वाइड ड्रेगन को समन करते हैं और यह सब डीमन देख सब यहां नीचे खड़ी होंके देख रहा होता है और वह अच्छे से देकने के लिए एक मूर्ती के पास जाता है और वीडियो रेकरिंग करने लुए next scene में दिखाया जाता है demon king और master me लड़ रहे होते हैं demon king master me पर हमला करता है और तबी master me बोलते है spirit तालिसमान activate और उनके चारों तरब एक shield बनने लग जाते हैं फिर भी demon king अपने fireball से उस shield पर punch करता है जिससे उहां एक बहुत बड़ा explosion हो जाता है जब धुआ हटता है दिखता है कि मास्टर मी को कुछ नहीं हुआ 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 और उससे डीमन किंग पर हमला करने लगते हैं और बोलते हैं स्विप्ट एजदी विंड तालिसमान एक्टिवेश और वहाँ एक बुलू कलर का बड़ा सा सरकल बनने लग जाता है और इसमें डी डीमन किंग और यान उसमें जलने लगते हैं और फिर डीमन किंग यान को देख लेता हैं और सूचता है यह को